नमस्कार, मैं हूँ Alka Negi Tomar. हम चर्चा कर रहे हैं भारत के कुछ पौराणिक संतों की। आज का विषय है संत वशिष्ठ की विश्वामित्र पर निष्ठा की। आगे बढ़ने से पहले मैं अनुरोध करूँगी कि आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। वशिष्ठ रघुकुल के राजगुरु हुए। उनके यजमान राजा दशरथ को उनके चौथपन में उनकी तीन रानियों से चार पुत्र हुए। राजा का इन पुत्रों से अत्यंत लगाव था। वे उनके खेल व अन्य क्रियाओं में पूरी तरह से संलग्न होते। उनके पुत्र राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न को राज्योचित शिक्षा दी जा रही थी। ऐसे में एक दिन अचानक ऋषि विश्वामित्र बिना किसी सूचना के राजा के दरबार में पहुँचे तथा उन्होंने राजा दशरथ को आज्ञा दी कि वे राम और लक्ष्मण को उनके साथ उनके यज्ञों की रक्षा हेतु भेजें। राजा सुनकर चकित हो गए। एक तो बालक बहुत छोटे थे, दूसरे वे राक्षसों से यज्ञों की सुरक्षा संबंधी किसी भी विद्या को नहीं जानते थे। अतः उन्होंने विश्वामित्र को अपने संपूर्ण सेना ले जाने के लिए कहा, परंतु विश्वामित्र को तो यह नहीं चाहिए था। तब राजगुरु वशिष्ठ ने राजा को समझाया कि एक तो वे कर्तव्यबद्ध थे कि अपने पुत्रों को ऋषि के साथ भेजें, दूसरे यह एक उपयुक्त अवसर था बच्चों को युद्ध कला सिखाने का। विश्वामित्र एक राजा रह चुके थे, वे राजयोग व राजनीति में निपुण थे। अस्त्र शस्त्रों का उन्हें गहन ज्ञान था। वे राम लक्ष्मण को जो ज्ञान देने वाले थे, वह ज्ञान स्वयं गुरु वशिष्ठ भी नहीं दे सकते थे। यह तो विश्वामित्र का बड़प्पन था कि वे बालकों को अपने साथ ले जा रहे थे। यह सुनकर राजा दशरथ आश्वस्त हुए और उन्होंने अपने दोनों पुत्र ऋषि विश्वामित्र के साथ भेज दिए। गुरु विश्वामित्र के साथ रहते हुए राम और लक्ष्मण ने जंगल में जीने की कला सीखी, खाद्य अखाद्य में भेद जाना, जड़ी बूटियों का ज्ञान प्राप्त किया व अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग निशाचरों पर करके अपने आगे के जीवन की तैयारी की। यहाँ उन्होंने अनुशासन सीखा, विनय सीखा, सबके साथ मिलकर काम करना सीखा, शारीरिक क्षमता का महत्व जाना व शारीरिक एवं नैतिक मूल्यों के योग के महत्व को सीखा। विश्वामित्र के अनुशासन में पाई विद्या राम और लक्ष्मण के जीवन की अमूल्य निधि है। यहाँ उन्होंने भविष्य के लिए प्रशिक्षण पाया। कहानी यहाँ समाप्त नहीं होती। पते की बात यह है कि राजगुरु वशिष्ठ ने स्वयं आगे बढ़कर ऋषि विश्वामित्र की अनुशंसा की, जबकि वे उनसे युद्ध में अपने एक सहस्त्र पुत्र खो चुके थे।
गुरु वशिष्ठ जानते थे कि विश्वामित्र जन्म से क्षत्रिय थे। वे ऋषि तुल्य गुण तो रखते ही थे, उन्हें राजतुल्य गुणों का भी पूर्ण ज्ञान था। उनकी शिक्षा हर प्रकार से राजपुत्रों को देने योग्य थी। यहाँ पर वशिष्ठ ऋषि ने पुराने वैमनस्य को भुलाकर ऋषि विश्वामित्र के सद्गुणों की प्रशंसा की तथा उन पर पूर्ण विश्वास दिखाया। वशिष्ठ ऋषि का यह एक निर्णय राम की कहानी का आधार बना। कथा के विषय में सोचें एवं अगली कथा की प्रतीक्षा करें। तब तक मुस्कुराते रहें, प्रसन्न रहें। नमस्कार।